चुलिए ब्रेक के बाद आप सुभी का एक बार प्रसु स्वागत है सिधे रुख करेंगे अगली कबर का कबर आपको बता रहे है सिब्डी से जहां मूलगूत सुविधाव से ग्रामेंड बंचृत है बखारी से चरगावा गाव के बीच सड़क नहीं है 8 km कीचवड से पूरा मार्ग भरा है मरीज को खट्या पर लाद कर पहुचाने को मजबूर एक रामेंड दिखिए आप देख सकते हैं तस्विरों में मरीज जो है जिसकी तबेत बहुत ज़ादा खराब है और क्योंकि हाँ पर सड़क धंग से बनी नहीं है चलिए सड़क धंग से नहीं बनी वो भी ठीक है मगर आप देख सकते हैं कि कितना ज़ादा कीचवड हैं हाँ पर सड़क पर खटा हुआ है जैसे कि अगर कोई भी गाड़ी यहाँ पर आएगी तो यहाँ पर धस जाएगी गाड़ी उसी के चलते ग्रामिनों को मजबूरन खटिया पर जैसे तैसे करके मरीज को अस्पताल लेज़ाना पड़ रहा है रोड नए रहना काड़ा रोड खचाड़ा रोड बहुत चीखाल चीखल बहुत परिसान होते थे इसलिए खटिया में लेकर हमा लड़का की लेकर आये हैं हमने ग्राम बखारी का रहने वाला हूँ हमारी इधर रोड की बहुत समस्या है जैसे अभी अचानक एक की सीरियस तबियत खराब हो गई उल्टी दस्त आने लगी तो पांच किलो मीटर दूर से पैदल आत्रा करके लेकर आये हैं खटिया में चलके तो रोड बहुत खचाड़ा है चलने में दिक्कत आ रही है लोग बागों को चलने में दिक्कत आ रही है गाडी घोड़ा आने जाने में दिक्कत आ रही है एंबुलेंस वालों के पास में 108 में फोन किये हैं तो एंबुलेंस वाले बोल रहे कि रोड खराब है तो वहां तक नहीं आ पा रहे हैं तो आप लेके आईए ऐसा करके बोल रहा है तो हम लोग खटिया में लेके आएगे